हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपने YouTube के सबसे शानदार और जानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। जिस स्टूडेंट ने भी इंडियन navy tradesman मेट का पेपर दिया था उसके लिए वीडियो मोस्ट इम्पोर्टेंट होने वाली है। आपकी क्या बिग अपडेट आई है रिजल्ट को लेकर, रिजल्ट डेट आपकी क्या रहने वाली है, कट ऑफ आपकी क्या जाएगी, कैटेगरी वाइज दोस्तों आपके कितने मार्क्स आए कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नाम आ जाए, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। जिस बच्चे ने भी एग्ज़ाम दिया था मेडिकल के लिए रेडी हो जाए आप, क्योंकि आपका मेडिकल वगैरह बहुत ही जल्दी होने वाला है। जो भी मन में सवाल चल रहे हैं इंडियन navy tradesman मेट को लेकर, सभी सवालों के जवाब आपको इसी वीडियो में मिल जाएंगे अगर आप ये वीडियो एंड तक देख लेते हैं। तो जल्दी से EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब कर लें सभी बच्चे, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, क्योंकि जो भी अपडेट होगी दोस्तों सबसे पहले आपको यहीं पर देखने को मिलेगी। अगर आप डेली मैथ पढ़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैथ की मैं डेली क्लासेज लेना स्टार्ट कर दिया है, तो फटाफट से सभी चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें। डेली मैथ की क्लास सभी ज्वाइन करें। दोस्तों पूरा बेसिक से मैं, मैं आपको मैथ करा रहा हूं, तो आप मैथ की क्लास ज़रूर ज्वाइन करें। डेली आपके लिए वीडियो आएगी, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बात कर लेते हैं आपकी इंडियन navy tradesman मेट के रिजल्ट के बारे में। रिजल्ट अभी तक क्यों नहीं आ रहा है, कब तक आपका रिजल्ट आएगा? दोस्तों रिजल्ट में देरी हो रही थी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका चला हुआ था प्रीवियस ईयर भर्ती का, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बताया जा रहा है कि अब पूरा हो चुका है। तो रिजल्ट कब तक आ जाएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो पूरा होगा दोस्तों। 15 अक्टूबर आपका बताया जा रहा है कि रिजल्ट की डेट होने वाली है 15 अक्टूबर। अब रिजल्ट तो आ जाएगा, क्या आपका नाम होगा उसमें या नहीं, कैटेगरी वाइज आपके कितने मार्क्स हों कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नाम आ जाए। तो दोस्तों बात कर लेते हैं आपकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ की। अगर आप जनरल कैंडिडेट है 65 से लेकर आपके लिए 68 नंबर सफिशिएंट होंगे। ओबीसी के लिए 62 से लेकर यहाँ पर आप 64 कर लें इसको, 62 से लेकर 64 नंबर। ईडब्ल्यूएस के लिए 60 से लेकर 62, एससी कैंडिडेट के लिए 57 से लेकर 60, एसटी के लिए 55 से 57, एक्स सर्विसमैन के लिए 53 से 55, पीडब्ल्यूडी के लिए 55 से 57, पीडब्ल्यूडी ओ एस सब कैटेगरी के लिए 59 से 61, वीएच के लिए 54 से 56 और एचएच के लिए 53 से 55। अगर दोस्तों आपके इतने मार्क्स हैं तो ये समझ लीजिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपका नाम आ गया। क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, वो भी आपको इसी वीडियो में देखने को मिलेगा। वीडियो अच्छी लग रही हो तो फटाफट से सभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते हुए जरूर चलना। सेकंड भी नहीं लगती है दोस्तों लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने में, तो फटाफट से सभी करके जाना, बेल आइकन को ऑन कर लेना, अपना प्यार हमारे तक ज़रूर देकर जाना।
अब बात कर लेते हैं आपकी डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट की। ये डॉक्यूमेंट आपको चाहिए ही चाहिए, चाहे आपकी कोई भी कैटेगरी हो, general, OBC, SC, ST, PWD, ex serviceman, कोई भी आपकी कैटेगरी हो, सभी के लिए डॉक्यूमेंट आपके लिए चाहिए। टेंथ की मार्कशीट सभी को लेकर जानी है, बिना मार्कशीट ले जाए काम नहीं चलेगा। आईटीआई का सर्टिफिकेट सभी का मांगा हुआ है, कास्ट सर्टिफिकेट मांगा हुआ है, जाति प्रमाण पत्र, आईडी प्रूफ मांगा हुआ है। आईडी प्रूफ में भी आधार कार्ड हो या पैन कार्ड हो या ड्राइविंग लाइसेंस हो, वोटर आईडी हो, पासपोर्ट हो, इनमें से जो भी आईडी आपके पास है वो लेकर आप चले जाएं। कास्ट सर्टिफिकेट भी आपका सेंटर का होगा, स्टेट का आपका नहीं चलेगा, नहीं है तो बनवा लें क्योंकि समय दोस्तों आपके पास काफ़ी है। डोमिसाइल आपको लेकर जाना है। डोमिसाइल होता है मूल निवास प्रमाण पत्र आपका मांगा हुआ है, रेजिडेंस प्रूफ के लिए मूल निवास प्रमाण पत्र मांगते हैं, तो ये भी लेकर जाना आपके लिए ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं आपकी सिलेक्शन प्रोसेस की। इंडियन navy tradesman मेट पे आपका सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार से है। कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जाम था, सभी का ऑनलाइन एग्जाम हो चुका है। जो बच्चे ऑनलाइन एग्जाम में पास होंगे उनका कराया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और जो बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पास हो जाएंगे उनका कराया जाएगा मेडिकल। मेडिकल का क्राइटेरिया मेजरमेंट मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपका एक क्राइटेरिया मेजरमेंट फुलफिल है तो ही आप मेडिकल में जाओगे, नहीं तो बाहर कर दिया जाएगा। अगर आपका क्राइटेरिया फुलफिल नहीं है तो दोस्तों आप जाने की कोशिश मत करना, क्योंकि मेडिकल इसका अच्छा खासा होता है, बिल्कुल भी ये नहीं होता कि आसान है, ठीक ठाक है, ना बिल्कुल आसान ना बिल्कुल टफ। क्राइटेरिया मेजरमेंट मैं आपको बता देता हूँ, मिनिमम 45 किलोग्राम वजन होना चाहिए आपका। आपकी आई साइट सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए। अगर आपको चश्मा भी लगा है तो सिक्स बाई ट्वेल्व आपका मांगा हुआ है, यानी इसमें भी आपको रिलैक्सेशन दे रखा है। आपकी कोहनी 15 डिग्री से ज़्यादा बाहर नहीं निकलनी चाहिए, क्योंकि जिसकी भी कोहनी 15 डिग्री से बाहर निकली हुई है उसको काफ़ी बार बाहर किया गया है। टैटू के बारे में काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि टैटू का हम क्या करें, निकलवाएं या ना निकलवाएं। दोस्तों मर्जी है, क्योंकि नोटिफिकेशन में कोई जिक्र नहीं कर रखा है आपका इंडियन navy tradesman मेट में। अब मर्जी है, टैटू निकलवाना चाहे आप निकलवा लें, ना निकलवाना चाहे ना निकलवाएं। आपके घुटने मिले हुए नहीं होने चाहिए, कोई फ्रैक्चर वगैरह भी आपको नहीं होना चाहिए। बच्चे पूछ रहे हैं कि क्या इसमें फिजिकल होगा, हमारे घुटने मिले हुए हैं। दोस्तों घुटने मिले हुए हैं तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, फिजिकल वगैरह कुछ नहीं है। जिसके घुटने मिले हुए थे वो फिजिकली और मेडिकली फिट नहीं होता, इसी कारण से आपको बाहर किया जाता है इंडियन navy tradesman मेट में। तो सभी बातें मैंने आपको बता दी इंडियन navy tradesman मेट से रिलेटेड। रिजल्ट मैंने आपको पहले ही बता दिया था, रिजल्ट की डेट, ज्वाइनिंग वगैरह दोस्तों आपकी दिसंबर में होगी, इससे पहले आपकी नहीं होगी ज्वाइनिंग। दिसंबर में आपको ज्वाइनिंग लेटर वगैरह मिलेंगे, क्योंकि अक्टूबर में रिजल्ट आएगा, नवंबर में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेडिकल चलेगा और दिसंबर में आपकी होगी ज्वाइनिंग। तो सभी बातें मैंने आपको डिस्कस कर दी इंडियन navy tradesman मेट से रिलेटेड। वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से सभी लाइक ज़रूर कर दें, अपने सभी फ्रेंड्स के पास शेयर कर दें, और अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से EXAM 4U channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें, ताकि जो भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको यहीं पर देखने को मिलेगी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।